जारकंट बिहार से अलग हुए 24 साल हो गए लेकिन विकास आज भी जारकंट से दूर है कभी सत्ता में जेमेम गड़ बंदन तो कभी भाजपा लेकिन जारकंट की सरकारे विकास से जादा जाती वाग घोटाले दस्टा चार्जे से मुद्दों में घेरती रही है अब ऐसे में जब जारकंट में विधान सबा का चुनावी साल हो और लोकसबा में भाजपा का नुपसान हुआ हो तो सांसत में हिंदो मुस्लिम आदिवासी का मुक्ताव ना लाजमी है संसत के मौनसुम सत्र में भाजपा संसत ने देश में घटते हिंदू आबादी को लेकर सवाल खड़ा किया जारकंट से भारती जनता पार्टी के संसत निशकान दूबे ने राजी के कई हिस्से में घटते हिंदू आबादी को लेकर चिंता जाहिर की और सरकार से नर्सी लावो करने की माहती साथ ही उन्होंने पश्चिम मंगाल और बिहार के कुछ जिलों से मुसल्मानों के माइग्रेशन और हिंदु गाओं के खाली होने पर भी चिंता जाहिर की दूबे ने कहा कि जब जहारकंड 2000 में बिहार से अलग हुआ था तब वहाँ संथाल 36 प्रतिशक थी जो अब घटकर मातर 26 परसेंट रह गई है आखिर 10 परसेंट आदिवासित कहा गए इस सदन में कोई चर्चा नहीं करता है वो वोट बैंक की पॉलिटिक्स करता है जहारकंड में जो पार्टिया है जहारकंड मुक्ती मोर्चा और कॉंग्रेस वो इस पर कोई एक्शन नहीं ले रही दूबे ने आगे कहा बांगलदेश अगुस्पैट लगातार बढ़ रहा है आदिवासी महिला उस से एक उस पैटिये शादी कर रहे है हिंदू मुसल्मान का सवाल नहीं है ये महिला है जो आदिवासी कोटे से चुनाव लड़ती है उनके पती मुसल्मान है लेकिन हमारे एक 113 पतिशक वोटर बढ़े है लेकिन हमारे यह एक विधानसभा शेत्र है इसमें लगबग 266 बूतों पर मुसल्मानों की आपादी लगबग 117 पतिशट बड़ी है जहारकंड में कम से कम 25 विधानसभा सीट पर 110 से लेकर 123 परसेंट वोटर की संख्या बढ़ गई है दूबे ने संसद में का जहारकंड के पाकुरतारा नगरिलामी और दागा पाड़ा में दंगा हुआ ये दंगा सिर्फ इसलिए हुआ कि भी मंगलदेश में कुस्पैट कर बंगाल पहुचे मुसल्मान जबरदस्ती हिंदूों के गाओं को खाली करवाया जा रहा है उन्होंने कहा कि पूरा मालदा, मुर्शिदाबाद, अररिया, कटिहार, किशन गंज से आकर लोगों ने हिंदूों पर जुल्म किया उन्होंने भारत सरकार की हस्त शेप की मांग की और इनलाकों को यूनिन डेटरी बनाने की मांग की अगर गटी है तो सरकार ने अब तक इसे इतने गंबीर विशे को संग्यान में क्यों नहीं लिया अब देखना यह है कि जारकंड सरकार इस पूरे मामले पर क्या प्रतिकिया देती है